हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे what is elegy. Elegy क्या है? Elegy एक फॉर्म ऑफ पोइट्री है। हालांकि तीन फॉर्म होते हैं पोइट्री के अंदर, मगर हम इसमें से एक फॉर्म की बात करेंगे आज, Elegy. Elegy का जो टर्म है वो ग्रीक भाषा का एक शब्द है एलिजिया, जिसका अर्थ होता है टू लेमेंट और टू बी सोरोफुल, यानी कि दुख। डेफिनेशन में क्या है? An elegy is a sad poem usually written to praise and express sorrow for someone who is dead. ये Elegy किस बात, किस, किस सब्जेक्ट पे लिखी जाती है? उस व्यक्ति के लिए जो व्यक्ति संसार में नहीं रहा, उसके प्रति अपना दुख प्रकट करने के लिए इस Elegy को, पोएम को लिखा जाता है। ये पोएम जब पोएट लिखता है तो उसकी तीन स्टेजेस होती हैं। पहली स्टेज में पोएट जो है अपना ग्रीफ, अपना दुख को प्रकट करता है। सेकंड स्टेज में वो उस व्यक्ति को जो अब संसार में नहीं रहा उसके लिए उसकी प्रेस करता है लिखने में। तीसरा, जो लॉस उसे हुआ है उस पोएट को, उस व्यक्ति के जाने से, उसके लिए वो अपने आप को कॉन्सोलेशन देता है। ये जो Elegy है इसका जो शुरुआत है वो एंशिएंट ग्रीक में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ। मतलब एंशिएंट ग्रीक ने इसको इस्तेमाल सबसे पहले किया एलिजिया का, और वो जो पोइट्स पोइट्री लिखते थे उन पोइट्रीज को वो Elegy जो लिखी जाती थी उन्हें कपलेट फॉर्म में लिखते थे, और जो कपलेट है वो टू लाइन पोएम्स होती है। और आप अगर कपलेट के बारे में और ज़्यादा डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियो देख सकते हैं जिस पर मैंने कपलेट पर बनाई हुई है। एंशिएंट ग्रीक्स जो थे उनके जो सब्जेक्ट थे Elegy के वो क्या थे? डेथ के ऊपर लिखते थे वो, लॉस के ऊपर, लव के ऊपर और बैटल के ऊपर लिखा करते थे एंशिएंट ग्रीक्स। जब रोमन्स आए, रोमन्स ने ग्रीक का पूरा पैटर्न ले लिया, उन्होंने सब कुछ अडॉप्ट किया, मगर जो लैंग्वेज थी उनकी Elegy की वो लैटिन थी, क्योंकि लैटिन भाषा बोलते थे वो और लैटिन भाषा का इस्तेमाल करते थे, और ग्रीक्स ग्रीक लैंग्वेज यूज़ करते थे। मगर और जो सब्जेक्ट था रोमन्स का, जो सब्जेक्ट था Elegy का, वो भी एज it is था, मगर उन्होंने कुछ चीज़ें ऐड करी। एक तो इरोटिक और माइथोलॉजिकल थीम्स भी उन्होंने ऐड करी अपनी Elegy को कंपोज करने के लिए। रेनेसां पीरियड में क्या हुआ कि रेनेसां पीरियड में जो इंग्लिश पीरियड, इंग्लिश पोइट थे उन्होंने क्या करा, उनका जो सब्जेक्ट था Elegy का, उन्होंने सिर्फ वो डेथ और लॉस ऑफ लव्ड वन तक सीमित कर दिया। मतलब रेनेसां पीरियड के अंदर इंग्लिश पोइट जब लिखते थे Elegy तो वो सिर्फ सब्जेक्ट क्या होता था, लव्ड वन के जाने, दुख के जाने के प्रकट, लव्ड वन के जाने के, के दुख को प्रकट करने के लिए उन्होंने Elegy का इस्तेमाल करा सिर्फ। स्ट्रक्चर क्या भैया Elegy का, ये क्वाट्रेन फॉर्म में लिखी जाती है और राइम स्कीम इसकी ए बी ए बी होती है, और आयम्बिक पेंटामीटर जो मीटर होता है वो आयम्बिक पेंटामीटर में होता है। एग्जाम्पल वॉल्ट विटमैन, उन्होंने ओ कैप्टन माई कैप्टन, उन्होंने प्रेसिडेंट अब्राहम लिंकन की मेमोरी में लिखी थी ये Elegy.
पीबी शेले ने एडोनिस जॉन कीट्स की मेमोरी में लिखा उसको। मैथ्यू अर्नोल्ड ने थायरसिस आर्थर ह्यू क्लफ की जाने के दुख में उन्होंने ये पोइट्री elegy उनको लिखी। Elegy दो तरह की लिटरेचर में, एक तो हम बोलते हैं पर्सनल elegy और दूसरी होती है पास्टरल elegy. पर्सनल elegy का मतलब है कि poet laments the death of person in his personal capacity. Means यहाँ पर जो पोएट है, कोई व्यक्ति उसके जो व्यक्तिगत, व्यक्तिगत जुड़ा हुआ उससे, उसके जाने के दुख में उसको लिखता है। जैसे कि वॉल्ट विटमैन ने प्रेसिडेंट लिंकन के याद में, मेमोरी में ये पोएम लिखी थी, when lilacs last in the dooryard bloomed. ऐसे लॉर्ड टेनिसन ने, अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन ने इन मेमोरियम 1850 में लिखी थी आर्थर हेनरी हालम की, की मेमोरी में। ऐसे ही डब्ल्यू एच ऑडन ने in memory of W B Yeats लिखा। पास्टरल elegy, या मैंने अभी पर्सनल elegy की बात करी, पास्टरल elegy जो है थियोक्रिटस एक ग्रीक पोएट था जिसने इसको शुरुआत करी। वो इसमें पास्टरल elegy में क्या होता है कि पोएट जो है अज्यूम करता है खुद को एज अ शेपर्ड, और वो इस पोएम को कंपोज कब करता है, जब उसका खुद का, उसका जो फ्रेंड जो खुद एक शेपर्ड है उसके जाने के दुख में, तो ये खुद इस पोएट्री को करता है। एक्चुअली इसमें लिखा है poet assumes himself as a shepherd and weeps the death of another shepherd. और इसकी जो बैकग्राउंड होती है पास्टरल की elegy की, वो हमेशा रूरल एरिया के अंदर, गांव वाले एरिया के अंदर इसकी सेटिंग्स होती हैं। मिल्टन की जो लाइसिडस है जो 1637 में उसने लिखी थी, वो किंग एडवर्ड उसका जो फ्रेंड था की मेमोरी में लिखा था। तो ये एक पास्टरल elegy का एग्जाम्पल है।